सर, महँगाई के ये नए ताज़ा आंकड़े में सबसे चिंताजनक बात क्या है?
महँगाई के इस ताज़ा आंकड़े में में खाद्य महँगाई, जिस पर हम लगातार चर्चा करते रहे थे, और जब अगस्त का आंकड़ा हमारे सामने आया था और जुलाई का आंकड़ा आया था, जिस समय कहा गया था कि भारत की महँगाई दर में गिरावट हो रही है, तो मनी सेंट्रल के दर्शकों को याद होगा कि हमने कहा था कि खाद्य महँगाई सबसे बड़ा दबाव है जो आने वाले समय में दिखाई देगा। अब ये जो आंकड़ा आया है ये बाजार की अपेक्षाओं से भी और रिजर्व बैंक की अपेक्षाओं से भी काफी ज्यादा ऊँचा है, क्योंकि सात दशमलव चार फीसदी की आ, की महँगाई वापस पांच महीने के रिकॉर्ड स्तर पर है। पर खाद्य महँगाई के भीतर उतरने पर हमने अनाज की महँगाई पर विस्तार से चर्चा की इस पैकेज में। खाद्य महँगाई के भीतर सारे जो हिस्से खाद्य महँगाई को बनाते हैं उनमें केवल मीट और अंडे को छोड़ दिया जाए तो स्पाइसेस, वेजिटेबल्स, पल्सेस भी थोड़ा सा नीचे दबे हुए हैं। बाकी जितने प्रमुख हिस्से हैं फूड बास्केट के उन सब में हमें डबल डिजिट की Inflation, दोहरे अंकों में Inflation दिखाई दे रही है, यानी खाद्य महँगाई आठ फीसदी से ऊपर और उसके भीतर भी अनाज की महँगाई, स्पाइसेस की महँगाई, तेल की महँगाई डबल डिजिट में बारह फीसदी, तेरह फीसदी, सोलह फीसदी के आसपास है।
महँगाई दर।
और ये महँगाई हमें उस समय दिख रही है जब भारत में खरीफ की फसल की आवक शुरू हो चुकी है, यानी खरीफ की का की फसल का, का बाजार में पहुंचना शुरू हो गया है। और यही सबसे बड़ी चिंता की वजह है कि रिजर्व बैंक इस समय खाद्य महँगाई में कमी की उम्मीद कर रहा था और इसके आधार पर रिजर्व बैंक ने आकलन किया था कि जो ब्याज दरों में बढ़ोतरी की गई है उसका असर हमें सितंबर के महीने से दिखने लगेगा, क्योंकि उम्मीद ये थी कि सितंबर के महीने में नई फसल आना शुरू हो जाएगी। ये अनाज की कीमत में बढ़ोतरी या इस खाद्य में महँगाई की कई सारी वजह हैं जिस पर हम अलग-अलग बार चर्चा करते रहें। सबसे बड़ी वजह इस बार का मानसून है जिसने बहुत तरह तरह से पूरे खरीफ के सीजन को प्रभावित किया। कम बारिश, अति अतिवृष्टि और अब लेट तक चलने वाली बारिश के कारण अभी हमें बाद में हुई बारिश का धान की फसल पर क्या असर पड़ा है, बाकी फसलों पर क्या असर पड़ा, इसका महँगाई में असर नहीं दिखाई दिया है। ये हमें अगले महीने में दिखाई देगा। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात यह है कि जो कोर Inflation पिछले आ, कुछ महीनों से छह फीसदी के नीचे बनी हुई थी, वो वापस छह फीसदी से ऊपर पहुंच गई। चार महीनों से लगभग छह फीसदी के नीचे थी। कोर Inflation वो है जहां पर हम खाद्य और ऊर्जा की महँगाई को अलग निकाल देते हैं और बाकी महँगाई को शामिल करते हैं। रिजर्व बैंक के लिए यह भी एक दबाव का बिंदु है, क्योंकि यहां यह कोर Inflation उस समय बढ़ी है जब भारत में त्योहारी मौसम में मांग दिखाई दे रही थी और कंपनियों ने अपने कीमतों में बढ़ोतरी टाल दी थी। शुभ में ध्यान रखना होगा कि हम इस पर चर्चा कर चुके हैं कि त्योहारी मौसम का उत्पादन मांग अब लगभग खत्म होने के करीब है। इसके बाद कंपनियां रुपए में गिरावट के कारण अपने उत्पादों की कीमतें फिर बढ़ाएंगी, ये बात कंपनियों की तरफ से अधिकृत रूप से कह दी गई है। तो यानी जो कोर Inflation जिसमें थोड़ी सी कमी में दिखाई दे रही थी, ये कमी में आने वाले समय में ये बढ़ोतरी में बदल सकती है, यानी कोर Inflation का हिस्सा भी बढ़ सकता है। केवल एक ही इस पूरे महँगाई के भीतर राहत की खबर है कि ईंधन की महँगाई थमी हुई है, उसमें हमने उत्तरोत्तर पिछले आ, महीनों में कोई बड़ी बढ़त बढ़ोतरी या बड़ा चेंज नहीं देखा है।
सर, क्या लगता है फिर आप, क्योंकि महंगाई आप कह रहे हैं आगे भी चुनौती बनी रह सकती है, तो रिजर्व बैंक ब्याज दरें अब और तेजी से बढ़ाएगा और तीखी बढ़ोतरी आएगी?
मौजूदा मौजूदा परिस्थिति में अगर आप क्वार्टरली Inflation के भी आंकड़े को देखें जो कि सा, सात फीसदी से ऊपर है और रिजर्व बैंक की तो अपनी सहनीय सीमा से तो काफ़ी ऊपर है। खाद्य महंगाई तो रिजर्व बैंक की सहनीय सीमा सीमा से लगभग लगभग दो गुने से दो, दो फीसदी से ज़्यादा पहुंच चुकी है और अभी थोक महंगाई का आंकड़ा आना है। ऐसी स्थिति में रिजर्व बैंक पचास से साठ बेसिस पॉइंट की ब्याज दरों में बढ़ोतरी कर सकता है और ब्याज दरों में बढ़ोतरी सिर्फ इसलिए नहीं होगी कि महंगाई है, बल्कि हमने अमेरिका में ब्याज दरों में भी बढ़ोतरी हो गई और, और भारत के रुपए की गिरावट को थामने के लिए भी भारत में ब्याज दरों में बढ़ोतरी हो सकती। तो यहां से लेकर आने वाले समय तक 50 से 60 बेसिस पॉइंट की बढ़ोतरी होगी, जिसमें शायद दिसंबर में हम 30 से 35 बेसिस पॉइंट की एक बढ़ोतरी भारत में ब्याज दरों में और देखेंगे। दूसरी चीज ये कि इस महंगाई की जिद, ये जो महंगाई वापस लौटी है और काफ़ी ताकत के साथ खाद्य महंगाई लौटी है, त्यौहार के मौसम के बीच में लौटी जहां डिमांड भी थोड़ी सी दिखती है, इसके बाद भारत में क्या रेपो रेट के टर्मिनल रेट के, के लक्ष्य रिवाइज होंगे? हमें इसके लिए रिजर्व बैंक की मौद्रिक समीक्षा का इंतजार करना पड़ेगा दिसंबर में कि क्या साढ़े छः फीसदी या साढ़े छः फीसदी से ऊपर भी ब्याज दरों को रखना पड़ेगा, तब जाकर महंगाई नियंत्रित होगी। लेकिन खुदरा महंगाई ने वो सारी गणित बिगाड़ दी है जो गणित थोड़ी थोड़ी सुधरती दिख रही थी हमें अगस्त के अंत तक, लेकिन सितंबर के, के आंकड़े आंकड़ों ने पूरी तरह महंगाई की गणित को उलझा दिया। अब थोक महंगाई का आंकड़ा भी हमारे सामने आने वाला है, उसके बाद हमारे सामने पूरी तस्वीर स्पष्ट हो पाएगी।
सर, कुछ चर्चाएं ऐसी भी हैं कि रिजर्व बैंक सरकार को चिट्ठी लिखकर बताएगा कि महंगाई क्यों नहीं थाम पाई या क्यों नहीं घटी।
हाँ, ये अब ये रिजर्व बैंक की बड़ी हार है और हमें मानना चाहिए और रिजर्व बैंक भी शायद मानेगा कि जो कानून है, जिस कानून के तहत मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनाई गई थी, उस कानून के तहत रिजर्व बैंक को एक रिपोर्ट देनी पड़ेगी सरकार को ये बताने के लिए कि उसने ब्याज दरों में इतनी बढ़ोतरी की और उसके बाद भी महंगाई में कमी क्यों नहीं हुई, रिजर्व बैंक के लक्ष्य हासिल क्यों नहीं कर सका। रिजर्व बैंक और सरकार के बीच जो कानून और जो समझौता है, उस समझौते के तहत रिजर्व बैंक को ब्याज दरें बढ़ाने की छूट इजाजत जिस व्यवस्था के तहत मिलती है, उसके उसके बदले वो महंगाई कम करने का लक्ष्य रखता है। क्योंकि ब्याज दरों में बढ़ोतरी सरकार नहीं चाहती, सरकारें सबसे ज़्यादा कर्ज लेती हैं तो उन्हें ब्याज महंगे कर्ज से नुकसान होता है और उद्योग को भी आ, सस्ती पूंजी नहीं मिलती। पिछली बार जब रिजर्व बैंक की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक थी तो उसके बाद रिजर्व बैंक गवर्नर से इस बात का सवाल पूछा गया था कि रिजर्व बैंक महंगाई को थामने में असफल क्यों हुआ, इसका इसका कोई एक्सप्लेनेशन रिजर्व बैंक की तरफ से सरकार को दिया जाएगा। तो उस आ, उस कॉन्फ्रेंस में आरबीआई गवर्नर ने ये बात कही भी थी कि हम मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की की बैठक बुलाएंगे, उस बैठक में हम सरकार को भेजे जाने वाले जवाब का मसौदा तैयार करेंगे और हम बताएंगे कि हम क्या हम कब तक महंगाई के साइकिल में कमी देख रहे हैं, महंगाई में गिरावट में कमी देख रहे हैं और आने वाले समय में कर, में करने की क्या ज़रूरत है। लेकिन अब इस सात दशमलव चार एक फीसदी की बढ़ोतरी और आने वाले समय में महंगाई पर दबाव की स्थिति में लोगों की निगाहें और हमारी निगाहें भी इस बात पर रहेंगी कि रिजर्व बैंक सरकार को अपने जवाब में क्या कहता है। हालांकि रिजर्व बैंक महंगाई क्यों बढ़ रही है इसके बारे में तमाम स्पष्टीकरण अपनी पिछली मौद्रिक नीतियों में देता रहा है, तो शायद उसी का दोहराव होगा। लेकिन पहली बार भारत के इतिहास में रिजर्व बैंक को सरकार को यह बताना होगा कि महंगाई रोकने की उसकी रणनीति आखिर कारगर क्यों नहीं हो रही है, और ये और जो जो कारण जो तर्क वो रखेगा उन तर्कों से भारत में भविष्य में मॉनेटरी पॉलिसी की दिशा भी तय होगी और सरकार के कर्ज कार्यक्रम की और ब्याज दरों की दिशा भी तय होगी। तो ये महत्वपूर्ण घटनाक्रम है जिसका इंतजार रहेगा। शायद दिसंबर में मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक के साथ हमें पता चले कि रिजर्व बैंक कब तक सरकार को अपनी तरफ से ये सफाई देने वाला है कि वो महंगाई रोकने में असफल क्यों रहा।